जैसे ही शशि थरूर को हराकर मल्लिकार्जुन खड़गे ने कांग्रेस अध्यक्ष पद का चुनाव जीता, उसके बाद राहुल गांधी से कांग्रेस पार्टी में उनकी भूमिका क्या होगी, इस बारे में सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि मेरी राजनीतिक भविष्य क्या होगी वह अब नए अध्यक्ष जी तय करेंगे। सब कुछ उन्हीं के हाथों में है, वह मुझे जो जिम्मेदारी सौंपेंगे वो मुझे वह करना होगा। 24 साल बाद आज कांग्रेस को एक गैर गांधी अध्यक्ष मिला है और उनका नाम मल्लिकार्जुन खड़गे है। अपने प्रतिद्वंदी को इन्होंने इतने बड़े अंतर से हराया कि हारने के बाद शशि थरूर ने चुनाव में धांधली होने का आरोप लगा दिया। राहुल और प्रियंका ने मल्लिकार्जुन खड़गे की जीत पर क्या बयान दिया, मल्लिकार्जुन खड़गे को कितने वोटों से जीत मिली और अब उनके सामने क्या-क्या चुनौतियाँ हैं, सब आपको बताएंगे। नमस्कार, मेरा नाम परितोष शाही है और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं।
मेरा नाम आलोक राज है। मैं सीए का स्टूडेंट हूँ और मैंने सीए फाउंडेशन कॉमर्स इनसाइट से कंप्लीट किया है और मैं आगे सीएम सीए इंटरमीडिएट का पढ़ाई यहीं से कर रहा हूँ। मेरा कहना है कि अगर आपको बिहार में सीए का पढ़ाई करना है तो कॉमर्स इनसाइट से बेहतर इंस्टीट्यूट आपको नहीं मिलेगा। यहाँ पर आपको एक बेहतर और कॉम्पिटिटिव माहौल मिलता है और साथ ही साथ शिक्षकों द्वारा काफ़ी बढ़िया से आपको मार्ग प्रदर्शन भी किया जाता है।
19 अक्टूबर के दोपहर में जैसे ही इस बात की खबर मीडिया में आई कि कांग्रेस पार्टी को 24 साल बाद पहला गैर गांधी अध्यक्ष मिल गया है, उसके बाद से हर तरफ नए अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के बारे में जानने को लोग उत्सुक हो गए। उन्होंने अपने प्रतिद्वंदी शशि थरूर को 6,825 वोटों से हराया। चुनाव में खड़गे को सात हजार आठ सौ संतानवे वोट मिला, वहीं शशि थरूर को महज एक हजार बहत्तर वोट ही मिल पाया और 416 वोट अमान्य कर दिए गए। यह था कुल 9000 कांग्रेसी डेलीगेट्स के वोटों का लेखा जोखा। नतीजा आने के तुरंत बाद थरूर खड़गे को बधाई देने के लिए उनके घर चले गए और जिन एक हजार बहत्तर कांग्रेसियों ने उन्हें वोट दिया था उनको धन्यवाद किया। लेकिन इसके बाद उन्होंने एक ऐसा विवादित बयान दे दिया जिसके बाद कांग्रेस के अंदर अंतरकलह कितना है यह फिर से उजागर हो गया। उनके चीफ इलेक्शन एजेंट सलमान ने चुनाव में धांधली होने का आरोप लगाया और इसके बाद कांग्रेस इलेक्शन कमेटी के चीफ मधुसूदन मिस्त्री के सामने इस मामले को लाया गया, जिस पर उन्होंने तहकीकात करने की बात कही। वोटों की गिनती जब हो ही रही थी तब भारत जोड़ो यात्रा कर रहे राहुल गांधी ने जीत की बधाई मल्लिकार्जुन खड़गे को दे दी और प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान जब भविष्य में पार्टी में उनकी भूमिका क्या होगी इसको लेकर सवाल किया गया तो राहुल गांधी ने कहा कि कांग्रेस देश की लोकतांत्रिक पार्टी है जिसका अपना एक चुनाव आयोग है और टीएन सेशन जैसा चुनाव अधिकारी मधुसूदन मिस्त्री है, लेकिन कांग्रेस के आंतरिक चुनाव पर ही सवाल क्यों किए जा रहे हैं? दूसरी पार्टियों में चुनाव को लेकर कोई रुचि किसी को क्यों नहीं है, जिसमें बीजेपी और बाकी दल शामिल है। बाकी दलों में उसके जो सर्वश्रेष्ठ नेता होते हैं जिसके पीठ पर हाथ डाल देते हैं वही राष्ट्रीय अध्यक्ष बन जाता है, लेकिन कांग्रेस में ऐसा नहीं है। इसीलिए कांग्रेस बाकी अन्य दलों से बेहतर है और उनकी भूमिका क्या होगी उस पर उन्होंने जवाब दिया कि कांग्रेस अध्यक्ष पार्टी के सर्वोच्च अधिकारी होती है हर नेता उन्हीं को रिपोर्ट करता है। जहां तक मेरी भूमिका की बात है तो नए अध्यक्ष जी तय करेंगे कि भविष्य में पार्टी में मेरी भूमिका क्या होगी और मुझसे वह क्या चाहते हैं। बड़े ही विनम्र अंदाज में राहुल गांधी ने पूछे गए सवाल का जवाब दिया। नए अध्यक्ष के राजनीतिक सफर कैसा रहा है, इस बारे में अगर आपको बताएं तो वह 50 साल से अधिक समय से कांग्रेस से जुड़े हुए हैं और जगजीवन राम के बाद ऐसे दूसरे दलित नेता है जो कांग्रेस के अध्यक्ष पद पर बैठे हैं। लगातार 9 बार विधायक चुने जा चुके हैं। उन्नीस सौ उनहत्तर में वह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में शामिल हुए थे और फिर कुछ दिन बाद कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष भी बन गए थे। इस चुनाव में जीत के साथ ही कांग्रेस अध्यक्ष बनने वाले वह पैंसठवें नेता बन गए हैं। आजादी के 75 साल में 42 साल पार्टी की कमान गांधी परिवार के पास रही, बाकी 33 साल पार्टी के अध्यक्ष पद की बागडोर गांधी परिवार से अलग नेताओं के पास रही, जिसमें कहा जाता है कि सब लोग रिमोट कंट्रोल से ही काम करते थे। जो गांधी परिवार का आदेश आता था वही सर्वमान्य होता था और अध्यक्ष पद बस कहने के लिए रह गया था। इस भ्रम को भी तोड़ना मल्लिकार्जुन खड़गे के लिए सबसे बड़ा चैलेंज होने वाला है। इसके बाद दूसरा चैलेंज यह है कि राजस्थान में अशोक गहलोत और सचिन पायलट के बीच में जो खींचातानी चल रही है उसे ठीक कैसे किया जाए, क्योंकि कांग्रेस एक के बाद एक बड़े राज्य को अपने हाथों से गंवा रही है, जिसमें सबसे बड़ा रोल उनके अपने ही नेता का हर बार रहता है। ज्योतिरादित्य सिंधिया से लेकर हिमंत बिस्व शर्मा तक, जो एक समय कांग्रेस के भविष्य माने जाते थे, अब पार्टी छोड़कर बीजेपी के साथ जा चुके हैं। ऐसे में अगर मल्लिकार्जुन खड़गे, अशोक गहलोत और सचिन पायलट के बीच तालमेल ठीक कर देते हैं तो राजस्थान में काफी कुछ बदल जाएगा। वहीं दूसरी ओर जमीनी स्तर पर उत्तर प्रदेश और बिहार जैसे राज्यों में इन्हें अपने कार्यकर्ताओं को तैयार करवाना होगा, क्योंकि इन दोनों राज्यों में इनकी प्रेजेंस जीरो के बराबर है। लालटेन लेकर भी खोजने पर कांग्रेस का एक भी कार्यकर्ता गांव घर में अब नहीं दिखाई देता है। एक समय कांग्रेस का इन दोनों राज्यों में आधिपत्य था, अब हाल ऐसा है कि क्षेत्रीय पार्टियां भी इन्हें अपने साथ नहीं लेना चाहती है और लेती भी है तो कांग्रेस को अपने पक्ष साथी दलों का पूरा बात मानना पड़ता है। और तीसरा सबसे बड़ा चैलेंज 2024 में होने वाला लोकसभा चुनाव है, क्योंकि 2014 और 2019 में कांग्रेस का हाल बेहद खराब रहा था। ऐसे में 2024 में देश की सबसे पुरानी पार्टी वापसी करवा पाए, इसके लिए उन्हें रोड मैप तैयार करवाना होगा। इसके लिए उन्हें संगठन के लोगों को और वैसे अनुभवी नेता जो इस संकट के घड़ी में भी कांग्रेस के साथ वफादारी के साथ हैं, उनके अनुभवों का फायदा उठाते हुए एक टीम तैयार करके हर कमजोरी का हल निकालना होगा। बाकी आप इस नए अध्यक्ष के बारे में क्या राय रखते हैं हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और क्या इनका भी हाल मनमोहन सिंह जैसा ही हो जाएगा, क्या इन्हें भी रिमोट से ही कंट्रोल किया जाएगा, इस बारे में आप जो सोचते हैं वह भी बताइएगा। और खबरों के लिए Janta Junction देखते रहिए, वीडियो को शेयर कीजिए। कैमरे के पीछे मेरे सहयोगी विशाल हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।